नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो LGBTQ Community है, LGBTQ Community का मतलब lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, ये जो Community है यहाँ पर एक कन्वर्जन, कन्वर्जन थेरेपी, ये काफ़ी ज़्यादा प्रचलित एक थेरेपी है। यहाँ इस कन्वर्जन थेरेपी के ऊपर बैन लगा दिया गया है मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा। अब ये कन्वर्जन थेरेपी क्या होती है, बैन क्यों लगाया गया है, क्या इसके, क्या इसके पीछे रीज़न थे, इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी कि National Medical Commission ने सभी जो State Medical Council है उनको कहा है कि जो एक कन्वर्जन थेरेपी जो है, जो LGBTQ Community के अंदर चलती है, उसको आप बैन कर दीजिए। और कहा गया है कि ये जो कन्वर्जन थेरेपी है इसको बैन करने के साथ साथ इसको एक दूसरा दर्जा दे दीजिए, Professional misconduct का, यानी कि एथिकल जो चीज़ें होती है ना, एक नैतिक, ये नैतिकता के खिलाफ है। ये जो कन्वर्जन थेरेपी है इसको बैन करवाया गया है मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा। आप देखेंगे कि NMC ने मद्रास हाई कोर्ट के निर्देश का पालन करते हुए कहा कि भारतीय चिकित्सा परिषद जो है विनियमन 2002 के तहत जो कन्वर्जन थेरेपी है वो अवैध है। अब यहाँ पर इसको पूरे भारत के अंदर कहा है कि आप इसको बैन भी कर दीजिए। अब LGBTQ Community होती है, पहले तो इसके बारे में जान लेते हैं ये क्या होती है। एल का मतलब होता है lesbian, यहाँ पर आप देखेंगे lesbian, बी का गे का, जी का मतलब होता है गे, बी का मतलब होता है bisexual, टी का मतलब होता है transgender, queer, intersex, asexual, और भी अलग अलग ओरिएंटेशन होती है सेक्स की। और जो पीपल या जो लोग जो हैं उनकी आइडेंटिटी अभी तक सही से सामने नहीं आई, उनको सिसजेंडर कहा जाता है। क्लियर। अब यहाँ पर एक आप साइन देखेंगे ना, प्लस का साइन मिलेगा। अब ये जो प्लस का साइन है ये उनके लिए है, मतलब आने वाले टाइम में कोई अलग तरीके से बताए या फिर इसके अंदर और भी Community है जिसको अभी भी इन शब्द के द्वारा परिभाषित नहीं किया गया है, तो वो सब चीज़ें जो हैं वो यानी जो Community हैं जो, अ, क्या कहें कि जिनका सेक्सुअल ओरिएंटेशन अलग तरीके का है, तो वो प्लस के अंदर यहाँ पर आ जाती हैं। अब उन्हें सांस्कृतिक रूप से देखिए, भारत में LGBTQ Community के एक विशिष्ट समुदाय या समूह या कहें कि थर्ड जेंडर में शामिल किया गया है। उन्हें सांस्कृतिक, सांस्कृतिक रूप से या, अ, ना तो वो पुरुष ना ही वो महिला, एक महिला की तरह व्यवहार करने वाले पुरुषों के रूप में परिभाषित किया जाता है। वर्तमान में उन्हें थर्ड जेंडर कहा जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे ना द हिजरास, ये द हिंदू न्यूज़पेपर में से ली गया एक आर्टिकल है, वहाँ पर ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अब वर्तमान में उन्हें क्या कहा जाता है, थर्ड जेंडर कहा जाता है। आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने 6 सितंबर 2018 को सेक्शन 377 को डीक्रिमिनलाइज कर दिया था। इसके अंदर क्या था कि भाई जो समलैंगिक है, जो सेम सेक्स के हैं, उनके बीच में जो संबंध है उसको अप्राकृतिक अपराध कहा गया था, उसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया था 2018 6 सितंबर के अंदर।
अब बात कर लेते हैं कि कन्वर्जन थेरेपी होती क्या है और इससे रिलेटेड क्या-क्या जो है हम कहेंगे कि रिस्क क्या है, जोखिम क्या है। देखिए, कन्वर्जन थेरेपी एक तरीके से हस्तक्षेप है। कहाँ पर इंटर, आप इंटरवेंशन कर रहे हो भाई? देखिए, कोई लड़का जो है उसका व्यवहार लड़कियों जैसा है, अब उसकी शारीरिक संरचना एक लड़के जैसी है, लेकिन उसके अंदर की जो प्रवृत्ति है वो एक लड़की जैसी है। अब उसके घर वालों को वो चीज़ पसंद नहीं आई, घर वालों को वो चीज़ पसंद नहीं आई तो वो चाहते हैं कि ये जो लड़का है वो लड़का ही बनकर रहे, ये जो लड़कियों जैसी हरकतें कर रहा है तो वो सब चीज़ें ना करें। तो अब लड़का, उसको लड़का बनाने के लिए या जो उसकी जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन है उसको बदलने के लिए उसके परिवार के द्वारा काफ़ी चीज़ें की जाती हैं, जैसे कि मनोवैज्ञानिक यानी कि साइकेट्रिक ट्रीटमेंट दिया जाता है, या उसके ऊपर ड्रग्स यानी कि कोई दवाइयाँ वहाँ पर चलाई जाती हैं, या फिर ईवल सेरेमोनियल प्रैक्टिस यानी कि ऐसा समझिए कि किसी झाड़ फूंक वाले बाबा के पास ले जाकर वहाँ पर आ, उसके खिलाफ हम कहेंगे कि काफ़ी ज़्यादा जादू टोने टोटके करवाए जाते हैं, तो एक वो तरीके से वहाँ पर आ जाती है। इसमें उन युवाओं की युवाओं की मूल पहचान को बदलने के प्रयास शामिल है जिनकी जो एक सेक्सुअल ओरिएंटेशन है वो अलग है शरीर के अकॉर्डिंग। मतलब मैंने कहा ना कि वो एक है तो लड़का बाहरी शरीर के तौर पर, लेकिन अंदर से वो लड़की, तो इसको बदलने के लिए सारी चीज़ें करवाई जाती हैं। अब ये जो चीज़ है कन्वर्जन थेरेपी जो है, इसको बैन करवाया गया है मद्रास हाईकोर्ट के द्वारा। अक्सर इस मुद्दे से निपटने में बहुत सारे भाई यहाँ पर क्या करते हैं कि भाई काफ़ी सारे नीम हकीम जो है वो ये कहते हैं कि भाई हम इस लड़के को इसके अंदर जो लड़कियों वाले गुण हैं वो हम ख़त्म कर देंगे। जो भैया उनके पास विशेषज्ञता है ही नहीं, एक्सपर्टीज तो वो है ही नहीं, बस अपने ही द्वारा बनाई गई अजीब और गरीब चीज़ों से उनको वो देना स्टार्ट करते हैं। अब देखिए ऐसी चीज़ें करने से बहुत ज़्यादा उनके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। कन्वर्जन थेरेपी जो है मानसिक स्वास्थ्य संबंधित ये जो जो सिचुएशन है वो पैदा हो जाती है, जैसे कि उनको चिंता होना, तनाव होना, नशीली दवाओं का उपयोग जो कभी-कभी सुसाइड का भी कारण बन जाती है। अब देखिए American Academy of Child and Adolescent Security के अनुसार कन्वर्जन थेरेपी के तहत हस्तक्षेप झूठे आधार पर प्रदान किया जाता है कि समलैंगिकता और विविध लिंग पहचान रोगात्मक है। मतलब कि इसमें कहा गया है कि जो कन्वर्जन थेरेपी इसलिए कहकर करवाई जाती है कि ये जो आप हो रहे हो ना, एक लड़का है उसके अंदर लड़कियों वाले गुण हैं, तो वो एक रोग है, यानी कि वो एक बीमारी है, उसको इस तरीके से कह के आगे बढ़ाया जाता है और इसलिए कन्वर्जन थेरेपी करवाई जाती है। इसके अलावा मद्रास हाई कोर्ट ने ये निर्देश दिया है, इसके ऊपर हम चर्चा कर रहे थे। देखिए मद्रास जो हाई कोर्ट है उन्होंने कहा है कि LGBTQ Community के जो लोग हैं उनके जो एक सेक्सुअल ओरिएंटेशन है उसको चिकित्सीय रूप से ठीक करने या जबरन बदलने के किसी भी प्रयास को प्रतिबंधित यानी किसी भी तरीके से उसको बैन करने की मतलब यहाँ पर कहा गया है।
इसने अधिकारियों अधिकारियों से किसी भी रूप से कन्वर्जन थेरेपी के तरीके में खुद को शामिल करने वाले पेशेवरों के खिलाफ कार्रवाई करने का आग्रह भी किया है। न्यायालय ने राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग को एक आदेश दिया है कि एक पेशेवर कदाचार के रूप में कन्वर्जन थेरेपी को सूचीबद्ध किया जाए। मतलब कि कन्वर्जन थेरेपी को अब कन्वर्जन थेरेपी ना कहकर Professional misconduct का नाम दे दिया जाए, ये बात इसमें बोली गई। न्यायालय ने कहा कि समुदाय को कानून प्रवर्तन एजेंसियों के समन्वय से जिला विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा कानूनी सहायता प्रदान भी की जानी चाहिए। जो भी LGBTQ Community के जो लोग हैं उनको यहाँ पर यहाँ कानूनी सहायता भी प्रदान की जाए। एजेंसियों को transgender व्यक्ति अधिकरण का संरक्षण नियम 2020 और transgender व्यक्ति अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019 पालन करने के लिए कहते हुए न्यायालय ने कहा कि समुदाय या उसकी जरूरतों को समझने के लिए हर संभव प्रयास हेतु संवेदीकरण कार्यक्रम आयोजित करना अनिवार्य है। मतलब कि सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस फैलाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये दो आपको रूल्स हैं वो याद रखने होंगे, transgender person protection of right rules 2020 और transgender person protection of right act 2019। इन चीज़ों के बारे में आपको ध्यान में रखना होगा। अब बात करते हैं कि LGBTQ Community के LGBTQ Community के सुरक्षा हेतु अब तक जो निर्णय लिए गए हैं वो कितने, मतलब कि अब तक क्या-क्या चीज़ें के अंदर इंप्रूवमेंट हो चुकी है। देखिए, एक नाज फाउंडेशन वर्सेस राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार 2009 में एक मामला सामने आया था। इसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा था कि जो वयस्क हैं, जो एडल्ट हैं, उनके बीच अपनी सहमति से अगर समलैंगिक गतिविधियां हो रही हैं उसको वैध बनाने की धारा जो सेक्शन 377 को एक तरीके से रद्द कर दिया गया था, 2009 में रद्द किया गया था। लेकिन सुरेश कुमार कौशल केस के अंदर 2013 में जो दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा ये जो फैसला दिया गया था, सुप्रीम, या वैसे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने इस इस फैसले को यानी 2009 के फैसले को इसको पलट दिया और यहाँ पर कहा एक तरीके से इसको आ, मतलब कि अवैध डी क्रिमिनलाइज के उस कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया था। फिर न्यायमूर्ति के एस पुट्टास्वामी वर्सेस भारत संघ 2017 में एक जो केस आता है, देखिए के एस पुट्टास्वामी का ऐसा केस था जिसके अंदर प्राइवेसी को मैटर दिया गया, प्राइवेसी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया था। तो सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया था कि जो निजता, जो निजता का मौलिक अधिकार जीवन और स्वतंत्रता के लिए अंतर्निहित है, यानी देखिए प्राइवेसी जो वो अलग से नहीं आती है, वही जो आपका मौलिक अधिकार, आपका जीवन है, आपकी स्वतंत्रता, उसी के अंदर तो प्राइवेसी आ जाती है। इस प्रकार से यह भारतीय संविधान के आर्टिकल 21 के अंतर्गत आता है, ये जो निजता का अधिकार है। यह माना गया कि यौन अभिविन्यास, ये अलग हो गया, शायद सेक्सुअल ओरिएंटेशन इसको कहेंगे, सेक्सुअल ओरिएंटेशन, भाई ये जो है वो अपनी हर एक की प्राइवेसी होती है कि वो किसको पसंद करता है, वो किसके साथ रहना चाहता है, वो उस, उसका खुद की प्राइवेट मैटर आ जाता है।
इसके अलावा हमारे सामने आता है नव नवतेज सिंह जौहर बनाम वर्सेस भारत संघ वर्ष 2018। ये जो सितंबर का मामला मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, देखिए यहाँ पर देखिए, ये जो सुरेश कुमार के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि दो अपना ये जो फैसला बदल दिया था 2009 का, अब 2018 के अंदर सुप्रीम कोर्ट वाला जो फैसला था 2013 का उसको बदल दिया जाता है और उसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया जाता है। सफीन जहां बनाम अशोकन के एम अन्य वर्ष 2018 में ये मामला आता है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि साथी या पार्टनर का चयन करना व्यक्ति का अपना मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, और यह साथी किसी भी जेंडर से संबंधित हो सकता है। ऐसा नहीं है कि भाई आप अगर फीमेल हैं तो आप मेल को ही चुने या मेल हैं आप फीमेल को ही चुने, ऐसा नहीं है। मेल है तो मेल को भी चुन सकता है, फीमेल है तो फीमेल को भी चुन सकता है। तो ये यहाँ पर एक फैसला सुनाया गया था। फिर आते हैं हमारे सामने transgender व्यक्ति अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019। transgender व्यक्तियों के अधिकारों की सुरक्षा और उनके कल्याण के लिए उससे जुड़े एवं उसके अनुषंगिक मामलों के लिए यह अधिनियम लाया गया था। मतलब transgender के राइट्स की सुरक्षा के लिए यहाँ पर यह अधिनियम या ये रूल लाया गया था। फिर एक समलैंगिक विवाह, देखिए फरवरी 2021 में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, केंद्र सरकार ने दिल्ली हाई कोर्ट में समलैंगिक यानी सेम सेक्स मैरिज का विरोध करते हुए कहा था कि भारत में विवाह को तभी मान्यता दी जा सकती है जब बच्चा पैदा करने में सक्षम जो एक बायोलॉजिकल मैन है और जो बायोलॉजिकल वुमेन है उनके बीच अगर विवाह होता है। तो यहाँ पर काफी अभी भी विवाद चला हुआ है कि भाई ये देखिए जो LGBTQ Community है, एक तो सबसे बड़ा इनके सामने मुद्दा आता है कि किसी भी बच्चे को अडॉप्ट करने का, तो यहाँ पर ये इस चीज़ को लड़ाई लड़ रहे हैं। काफ़ी सारी मूवीज़ भी हमें देखने को मिलती हैं जिनके अंदर LGBTQ Community के राइट्स को उठाया जाता है, लेकिन किसी भी मूवी ने अब तक कोई अच्छा प्रदर्शन तो किया नहीं जहाँ पर लगे कि एक्चुअल में कि वहाँ पर सीरियसली मुद्दों को उठाया गया है जो एलजीबीटी Community के जो लोग हैं वो फेस कर रहे हैं। अब आगे की राह क्या हो सकती है, देखिए समुदाय की बेहतर समझ के लिए स्कूलों और कॉलेज के पाठ्यक्रम में बदलाव लाना होगा। 2018 के अंत में आपको जानकर हैरानी, हैरानी होगी कि 2018 के अंत में जो मेडिकल बुक्स थी उनके अंदर जो समलैंगिकता थी उसको दोष के रूप में, रोग के रूप में बताया गया था। एक अलग यौन, ये यानी कि यह कहें कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन या लिंग पहचान के जो लोगों को एक तरीके से, सॉरी यहाँ पर ट्रेन आ गई है, भेदभाव, सामाजिक कलंक और बहिष्कार का सामना करते हैं। शैक्षणिक संस्थानों और अन्य जगहों पर जेंडर न्यूट्रल टॉयलेट अनिवार्य व्यवस्था होनी चाहिए। इस विषय पर माता-पिता को भी संवेदनशील होने की काफ़ी ज़्यादा जरूरत है, क्योंकि ऐसे बच्चों के साथ दुर्व्यवहार की जो शुरुआत है सबसे पहले घर से ही होती है, जिसमें किशोरों को कन्वर्जन थेरेपी चुनने के लिए बहुत ज़्यादा मजबूर कर दिया जाता है। एक आता है कि सेक्स रीअसाइनमेंट सर्जरी, मतलब कि कोई अगर लड़का है, अब वो अंदर से वो लड़की है तो अब अपने ही सेक्स को वो चेंज कर, तो ये अगर ये विकल्प चुन रहे हैं तो बहुत ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि ऑपरेशन से पहले, ऑपरेशन के बाद जो भी आप थेरेपी ले रहे हो उसको उचित मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है, जो कि एक सामान्य आर्थिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्ति के लिए अवहनीय भी हो सकती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो कन्वर्जन थ्योरी थेरेपी है वो आप लोगों को समझ में आ गई होगी।
वीडियो पसंद आई है तो ये मुझे कैसे बता सकते हैं भाई, सिंपल सी बात है, लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, कोई कमेंट भी आप लिख सकते हैं कि आपके कोई डाउट्स हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड जो है वो कर सकते हैं। तो ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.